हर महीने मैं आपको सबसे कम बिकने वाली पंद्रह या फिर बीस गाड़ियों के बारे में बताता हूं, लेकिन इस बार की लिस्ट काफ़ी शॉकिंग है क्योंकि कुछ पॉपुलर गाड़ियां इस लिस्ट में एंटर कर चुकी हैं। मेरे हिसाब से ये गाड़ियां कम से कम इस लिस्ट में एंटर होना तो डिजर्व नहीं करती। तो चलिए देख लेते हैं क्या कुछ नया है इस बार। ट्वेंटिएथ पोजीशन पर है morris garages की एस्टर, जिसकी one thousand seven hundred seventy four सत्रह सौ चौहत्तर यूनिट्स बिकी हैं पूरे भारत में। X U V seven double O के बाद एडास अगर किसी गाड़ी में मिलता है, वो भी कम बजट में, तो वो एस्टर है। इसके अलावा ऐसी भी कोई खास कमी नहीं इस गाड़ी में कि ये ट्वेंटिएथ लीस्ट सेलिंग कार बन जाए। इसके बाद नाइनटीन्थ पोजीशन पर है tata की सफारी, जिसकी सिर्फ one thousand seven hundred fifty one सत्रह सौ इक्यावन यूनिट्स बिक पाई हैं अक्टूबर के महीने में पूरे भारत के अंदर। सफारी अपनी सेगमेंट में काफ़ी कुछ अच्छा कर रही है लॉन्च होने के बाद से लगातार, लेकिन मेरे ख्याल में शायद पहली बार ऐसा हुआ है कि इस लिस्ट में सफारी का नाम आया है। मेरे हिसाब से इस गाड़ी को यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए था। एटीन्थ पोजीशन पर है skoda की कुशैक, जिसकी सिर्फ one thousand six hundred ninety one सोलह सौ इक्यानवे यूनिट्स बिकी हैं पूरे भारत में। आप लोग जानते ही हो कि skoda की सबसे ज़्यादा बिकने वाली कोई गाड़ी है इस समय तो वो है कुशैक। कुशैक के लॉन्च होने के बाद ही skoda में वापस से जान आई है। हालांकि इन्होंने स्लाविया भी लॉन्च करी, लेकिन उसने कुछ भी कमाल नहीं कर पाया। कुशैक लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद आई है, हर जगह पर इसकी बिक्री काफ़ी तगड़ी चल रही है। आमतौर पर देखा जाए तो टाइगुन से डबल ये बिकती है, लेकिन इस बार ही पता नहीं कैसे ये काफ़ी पीछे रह गई है और एटीन्थ लीस्ट सेलिंग कार बन गई है। सेवनटीन्थ पोजीशन पर है morris garages की हेक्टर, जिसकी one thousand six hundred thirty सोलह सौ तीस यूनिट्स ही बिक पाई है पूरे भारत में। और ये जो सेल्स मैं आपको बता रहा हूँ ये हेक्टर और हेक्टर प्लस दोनों की ही कंबाइंड है। अब आप खुद ही देख सकते हो कि हेक्टर की बिक्री एक टाइम पर कितनी हुआ करती थी, लगभग तीन या साढ़े तीन हज़ार के आसपास। इस टाइम पर हेक्टर की बिक्री सोलह सौ के आसपास रह गई, वो भी तब जब हेक्टर और हेक्टर प्लस दोनों ही मार्केट में अवेलेबल हैं। इसके बाद सिक्सटीन्थ पोजीशन पर है skoda की स्लाविया, जिसकी one thousand three hundred seventy six तेरह सौ छिहत्तर यूनिट से बिक पाई है पूरे भारत में। किसी सेडान का इंडियन मार्केट में कम बिक पाना कोई आश्चर्य वाली बात नहीं है। इंडिया में सेडान्स का मार्केट बिल्कुल खत्म हो चुका है। आश्चर्य वाली बात तो तब थी जब volkswagen और skoda जैसी कंपनीज ने यह सोचा कि हम एक नई सेडान लॉन्च करते हैं उन लोगों के लिए जो सेडान आज भी खरीदना चाहते हैं। और आज आप देखिए दोनों की हालत, लीस्ट सेलिंग कार में स्लाविया ही नहीं, अभी वर्टस भी आपको बताऊंगा, दोनों ही डली हुई हैं। फिफ्टींथ पोजीशन पर है सिट्रन की सी थ्री, जिसकी one thousand one hundred eighty ग्यारह सौ अस्सी यूनिट से बिक पाई है पूरे भारत में।
सी थ्री ने काफ़ी हो हल्ला मचा रखा था, यहाँ टीज हो रही है, कभी वहाँ स्पाई हो रही है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, डिज़ाइन काफ़ी सुंदर है, ऐसा होगा, काफ़ी फीचर रिच होगी, पता नहीं क्या क्या। लेकिन जब इसे लॉन्च किया गया तो बेस वेरिएंट्स में लॉन्च कर दिया, मिड वेरिएंट और अपर वेरिएंट इसके लॉन्च ही नहीं करे। फीचर्स के नाम पर इसमें कुछ भी नहीं मिलता। इसके अलावा इसके शोरूम्स, सर्विस सेंटर्स अभी इंडिया में फैले हुए नहीं हैं, जिस वजह से लोग बाग इसको खरीद ही नहीं रहे हैं। फोर्टीन्थ पोजीशन पर है volkswagen की वर्टस, जिसकी सिर्फ वन थाउजेंड सेवेंटी टू, एक हज़ार बहत्तर यूनिट से बिक पाई हैं पूरे भारत में। तो आप देख सकते हैं कि स्लाविया पहले आ चुकी थी और वर्टस का नाम अब आ चुका है। और ये दोनों सेडान्स मुझे नहीं लगता है कि इस लिस्ट से अब बाहर निकलने वाली हैं, ये तो बस अब यहीं रहेंगी बॉस। थर्टीन्थ पोजीशन पर है jeep की कंपस, जिसकी सेवन थर्टी टू, सात सौ बत्तीस यूनिट ही बिक पाई हैं पूरे भारत में। कंपस का भी जमाना था, अब समय रहते आप अपडेट नहीं करोगे तो यही हाल होगा। आज थर्टीन्थ लीस्ट सेलिंग कार है, किसी टाइम पर ये एसयूवीज की लिस्ट में अच्छी खासी पोजीशन पर आया करती थी। ट्वेल्थ पोजीशन पर है honda की डब्ल्यू आर वी, जिसकी सिर्फ सिक्स फिफ्टी थ्री, छह सौ तिरपन यूनिट्स ही बिक पाई हैं पूरे भारत में। इसकी next generation W R V जो है वो ग्लोबली अनवील की गई है। मुझे नहीं लगता कि अगर उसे इंडियन मार्केट में लाया भी जाता है तो वो चल पाएगी, क्योंकि उसका इंटीरियर अमेज वाला है और एक्सटीरियर में भी कोई खास दम नहीं है। हाँ, उसमें एडास ज़रूर है। अब देखते हैं लोग बाग फीचर्स को अपडेट से, इन मतलब डिज़ाइन अपडेट से ऊपर रखते हैं या फिर नहीं। इलेवेंथ पोजीशन पर है hyundai की टूसॉन, जिसकी फोर एट्टी सेवन, चार सौ सतासी यूनिट्स बिकी हैं पूरे भारत में। टूसॉन अगर आप लोगों को याद हो तो मुश्किल से इसकी साठ या सत्तर या अस्सी यूनिट्स ही बिक पाती थी। नेक्स्ट जनरेशन लॉन्च होने के बाद में कम से कम चार सौ पाँच सौ के आसपास इसकी बिक्री होने लगी है, जिस वजह से ये टॉप टेन की लिस्ट से तो बाहर निकल आई है बॉस। टेंथ पोजीशन पर है jeep की मेरिडियन, जिसकी फोर हंड्रेड एंड फोर, चार सौ चार यूनिट्स ही बिक पाई हैं पूरे भारत में। नाइन्थ पोजीशन पर है kia की कार्निवाल, जिसकी थ्री हंड्रेड एंड वन, तीन सौ एक यूनिट ही बिक पाई है पूरे भारत में। कार्निवाल का तो वही दौर वही कहानी घिसी पिटी, खूब कोशिश करी kia वालों ने, ये बिकी नहीं, और एक बार ही इसका सेल डाउन हुआ तो हुआ, बस फिर उठा ही नहीं वापस से। एट्थ पोजीशन पर है nissan की किक्स, जिसकी टू फोर्टी टू, दो सौ बयालीस यूनिट्स बिकी हैं पूरे भारत में। इसके बाद सेवंथ पोजीशन पर है mahindra की मरार्जो, जिसकी टू वन थ्री, दो सौ तेरह यूनिट्स बिकी हैं पूरे भारत में। मुझे तो समझ नहीं आ रहा कि अभी भी इन दो सौ तेरह लोगों ने भी इस गाड़ी को क्यों खरीदा, इसको डिसकंटिन्यू कर देना चाहिए, ये अब नहीं रही खरीदने और बेचने लायक, ऐसा मुझे लगता है। सिक्स्थ पोजीशन पर है honda की जैज़, जिसकी वन नाइन्टी सेवन, एक सौ संतानवे यूनिट्स बिकी हैं पूरे भारत में। ये गाड़ी भी जल्दी डिसकंटिन्यू होने वाली है, देखते हैं क्या ही होता है। फिफ्थ पोजीशन पर है morris garages की ग्लॉस्टर, जिसकी वन सेवेंटी नाइन, एक सौ उनासी यूनिट्स बिकी हैं पूरे भारत में। इस समय इंडियन मार्केट में फॉर्च्यूनर को कंपटीशन देने के लिए कोई गाड़ी अवेलेबल है तो वो ग्लॉस्टर है।
और आप ग्लॉस्टर की सेल देख सकते हो और फॉर्च्यूनर की लगभग मेरे अंदाज में दो हज़ार के ऊपर है। आप अंतर देखिए कितना है। फोर्थ पोजीशन पर है volkswagen की टिगवान, जिसकी सिर्फ तिरासी, तिरासी यूनिट्स बिकी हैं पूरे भारत में। आप क्यों ना बिके यार, एक पेट्रोल फाइव सीटर एस यू वी आप इतनी महंगी बेचोगे तो कोई कैसे खरीदेगा। थर्ड पोजीशन पर है toyota की हाइलक्स, जो कि एक पिकअप ट्रक है। इसकी पचहत्तर, पचहत्तर यूनिट्स बिकी हैं पूरे भारत में। इस बारी इसकी बिक्री फिर भी बहुत अच्छी हुई है, कभी एक, कभी दो, कभी पांच यूनिट्स बिक रही थी इसकी, इस बारी फिर भी पचहत्तर बिक गई हैं, लेकिन अभी भी है ये लीस्ट सेलिंग कार में ही। सेकंड पोजीशन पर है mahindra की अल्टोरस जी फोर, जिसकी चालीस, चालीस यूनिट्स बिकी हैं पूरे भारत में। अल्टोरस जी फोर की बिक्री काफ़ी अच्छी होनी चाहिए थी, खासकर तब तो जब इसे लॉन्च किया गया था, लेकिन कभी भी इसकी बिक्री अच्छी हुई ही नहीं, कभी भी इसने कस्टमर्स को अट्रैक्ट कर ही नहीं पाया, एक ज़बरदस्त शानदार पैकेज होने के बावजूद भी। अब मुझे लगता है कि इसे डिसकंटिन्यू कर देना चाहिए। और बात करते हैं सबसे कम बिकने वाली गाड़ी के बारे में, तो वो है सिट्रन की सी फाइव एयर क्रॉस, जिसकी सिर्फ फिफ्टीन पंद्रह यूनिट ही बिक पाई हैं। मेरे ख्याल में फिर भी काफ़ी बिक गई। एक तो आप इंपोर्ट कर रहे हो सी फाइव एयर क्रॉस को, जिस वजह से इसके प्राइसेस काफ़ी ज़्यादा आसमान छू रहे हैं। दूसरा, फीचर्स के नाम पे, पैकेज के, पैकेज के नाम पे इस गाड़ी में कुछ भी नहीं मिल रहा। तो भाई जिनके पास अनाप शनाप पैसा है, जिनको रास्ते में डले हुए मिल जाते हैं, वही खरीद पाते हैं ऐसी गाड़ियों को। तो ये पंद्रह लोग वही हैं। तो ये थी सबसे कम बिकने वाली बीस गाड़ियां। अगर आप अपनी गाड़ी के लिए कोई सस्ती और अच्छी एसेसरी खरीदना चाहते हो तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सारी जानकारी दी हुई है, आप चाहो तो वहाँ पर जाकर देख सकते हो, पसंद आए तो खरीद सकते हो। इस वीडियो में तो बस इतना ही। आपका दिन शुभ रहे, धन्यवाद।